तो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो जल्दी से आप लोग लाइव आ जाइए, क्लास स्टार्ट होने वाली है। तो इस क्लास में हम लोग Chemistry के इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को देखेंगे। तो जल्दी से आप लोग लाइव आ जाइए और आप लोग का टेन टेन सेकेंड का टाइम रहेगा एक क्वेश्चन में और आपको जवाब देना रहेगा। तो कमेंट में आप लोग रेडी रहिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। क्वेश्चन नंबर वन कहता है, निम्नलिखित में कौन अपघटन अभिक्रिया है? तो आपको बताना है कौन सा अपघटन अभिक्रिया। टेन सेकेंड का आपको टाइम रहेगा, तो आप लोग बताइए। और ये हमारा चैप्टर कौन सा है? रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत सारे हैं। आप लोग वीडियो के साथ बने रहें, क्लास लंबी भी हो सकती है तो आप लोग कॉपरेट करिएगा, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला ये क्लास आपके लिए। तो चलिए मैं इसका बताता हूँ। अब अपघटन अभिक्रिया क्या कहलाता है? टूटना। किसी यौगिक का टूटना क्या कहलाएगा? अपघटन, यानी टूट करके एक नया पदार्थ का निर्माण होना, ठीक है। तो इसमें कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ग। देखिए ये टूट करके क्या बना रहा है? कैल, कैल्शियम, सॉरी कर, पोटेशियम क्लोराइड बना रहा है। क्या बनाता है? पोटेशियम क्लोराइड बना रहा है और ऑक्सीजन बना रहा है। तो ये क्या एक विशेष प्रकार का बना रहा है, विशेष तत्व बना रहा है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ग हो जाएगा। चलिए अगला कहता है क्वेश्चन नंबर दूसरा कहता है निम्नलिखित में कौन विस्थापन अभिक्रिया है? अब इसका भी बताना है आपको आंसर, जल्दी से बताइए कमेंट में। प्रतिस्थापन अभिक्रिया और विस्थापन अभिक्रिया एक ही होता है, नाम केवल चेंज है। तो देखिए इसमें क्या होता है, इस अभिक्रिया में क्या होता है, अधिक अधिक क्रियाशील तत्व कम क्रियाशील तत्व को हटाकर उसके जगह पर बैठ जाते हैं, ठीक है। यही कारण होता है विस्थापन अभिक्रिया में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ग हो जाएगा, ठीक है। देखिए एफी क्या होगा, एफी ज़्यादा है सीयू से, यानी कॉपर से लोहा ज़्यादा क्रियाशील है, तो क्या करेगा, कॉपर को हटा देगा, बाहर निकाल दिया और उसके जगह पे बैठ जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन की ओर बढ़ते। क्वेश्चन नंबर तीन क्या कहता है, निम्नलिखित में कौन उभय विस्थापन अभिक्रिया है? अब उभय विस्थापन अभिक्रिया क्या है तो बताना है, तो जल्दी से बताइए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ग, ए जी एन ओ थ्री यानी silver nitrate plus N A C L क्या बनाएगा, तो ए जी सी एल थ्री एक खास तत्व का निर्माण करता है, एक नए जिसका उपयोग होता है। तो इसको हम लोग क्या जानते हैं, उजला अवक्षेप के, उजला अवक्षेप में प्राप्त होता है। किसमें? उजला अवक्षेप में, ठीक है, प्राप्त होता है यह में ए जी सी एल यानी सिल्वर क्लोराइड और सोडियम नाइट्रेट भी प्राप्त होता है। तो हमें दोनों क्या हुआ, एक नया तत्व का निर्माण हुआ इससे, तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं, उभय विस्थापन कहते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर कहता है निम्नलिखित में से कौन अपघटन अभिक्रिया नहीं है। अब अपघटन अभिक्रिया नहीं बताना है, उस समय था और अब बताना है कि नहीं है, तो जल्दी से बताइए।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर घ हो जाएगा, C U plus O two क्या बनाएगा, टू सी ओ। क्या मैंने बताया था कि वो क्या करता है, विखंडित होता है। इसमें क्या हो रहा है, संयोजन हो रहा है, संयोजन हो रहा है तो यानी अपघटन अभिक्रिया नहीं होगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर घ। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव कहता है निम्नलिखित में कौन कथन असत्य है। अब इसमें से चारों में से कौन सा कथन असत्य है बताना है। तो चलिए तो ऑप्शन को पढ़ते हैं। तो ऑप्शन नंबर एक कहता है किसी पदार्थ में ऑक्सीजन का योग ऑक्सीकरण कहलाता है, ये एकदम राइट है। और दूसरा क्या कहता है, दूसरे की ओर बढ़ते हैं तो दूसरा कहता है किसी पदार्थ में हाइड्रोजन का योग अवकरण कराता है, तो ये भी राइट है। अब चलिए अब करते हैं क्वेश्चन नंबर, अब ग की और ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर ग कहता है ऑक्सीकारक पदार्थ ऑक्सीकृत होते हैं, तो ये गलत है। क्या है, ऑक्सीकारक नहीं, अवकारक पदार्थ ऑक्सीकृत होता है, ऑक्सीकरण हो सकता है लेकिन ऑक्सीकारक पदार्थ को ऑक्सीकृत नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो यानी पाँच का क्या हो जाएगा सही आंसर, ऑप्शन नंबर ग हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर छः की ओर बढ़ते हैं। तो चलिए क्वेश्चन नंबर छः कहता है अभिक्रिया Z N O plus C O, तो रिएक्शन करके क्या बनाता है, जिंक प्लस कार्बन डाइऑक्साइड यानी सी ओ टू के संबंध में कौन सा कथन सही है। अब कौन सा कथन, ये रिएक्शन है हमारा, इसमें से कौन सा कथन ऑप्शन में है जो सही होगा इस रिएक्शन के लिए, तो जल्दी से आपको बताना है। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे रिएक्शन क्या हो रहा है, ऑक्सीजन क्या हो रहा है, अलग हो रहा है, ठीक है। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे जिंक के साथ था लेकिन अब जिंक से हट रहा है, यानी ऑक्सीजन का हटना अवकरण अभिक्रिया कहलाता है और हाइड्रोजन का योग होना भी अवकरण कहलाता है, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर छः का क्या हो जाएगा, ग हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर बढ़ते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन आ गया। क्वेश्चन नंबर सेवन कहता है निम्नलिखित में से कौन दहन अभिक्रिया है, इसमें से कौन सा है जो दहनशील है, तो चलिए जल्दी से बताइए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पेट्रोल का जलना, ठीक है। पेट्रोल पूरी तरह से जलता है। देखिए किसी भी किसी भी चीज़ का पूरी तरह से जलना क्या कहलाता है, दहन अभिक्रिया कहलाता है, ठीक है। आप लोग को पता होना चाहिए दहन अभिक्रिया किसे कहते हैं, पूरी तरह से जलना। जैसे हमारे यहाँ गैस, रसोई घर में चूल्हा होता होगा गैस, वो पूरा दहन दहनशील होता है, ठीक है, दहनशील आग होता है, ब्लू कलर का आग बिकता है। जो रेड जैसे कि हम लोग का मोम का जलना, ये दहनशील नहीं है, ठीक है। तो चलिए सेवन का क्या हो जाएगा राइट आंसर, ऑप्शन नंबर ग होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर एट की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एट कहता है प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया में क्या होता है, तो ऑप्शन नंबर क कहता है प्रकाश का अवशोषक होता है, ऑप्शन नंबर ख कहता है प्रकाश का उत्सर्जन होता है, ऑप्शन नंबर ग कहता है प्रकाश का पदार्थ का सॉरी पदार्थ का अपघटन होता है, ऑप्शन नंबर घ कहता है प्रकाश का अपघटन होता है। इसका राइट आंसर क्या होगा जल्दी से बताइए।
क्लास को जो नहीं ज्वाइन किए हैं तो जल्दी से ज्वाइन हो जाइए। और हमारे पर डे आठ बजे और नहीं तो अगर आठ बजे क्लास हमारा कैंसिल होता है तो पाँच बजे शाम को ज़रूर होगा। तो हमारे चैनल पर प्रतिदिन वीडियो अपलोड होगा, तो चैनल पर आना और चैनल पर लाइक कर दीजिएगा वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए क्वेश्चन नंबर, इसका आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर अ हो जाएगा, यानी क हो जाएगा, प्रकाश का अवशोषण होता है, ठीक है, अवशोषण करता है प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया। क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन कहता है अभिक्रिया two P O plus C reaction करके two P B plus C O two में, इसमें कौन सा अभिक्रिया हो रहा है, ठीक है, बताइए कौन सा हो रहा है। तो मैंने इसका आंसर हो जाएगा, देखिए इसका आंसर होगा, अभी मैंने बताया कि ऑक्सीजन का क्या हो जाएगा, ऑक्सीजन का हटना यानी अवकरण अभिक्रिया। देखिए यहाँ पे ऑक्सीजन इसके साथ था लेकिन यहाँ पे इसके साथ नहीं है, तो क्या हो जाएगा, अवकरण अभिक्रिया हो जाएगा, यानी नौ का क्या हो जाएगा राइट आंसर ऑप्शन नंबर ग हो जाएगा। बहुत ही आसानी तरीके से समझिए कॉन्सेप्ट के साथ एकदम। क्वेश्चन नंबर टेन कहता है रेडॉक्स अभिक्रिया में, रेडॉक रेडॉक्स अभिक्रिया में क्या होता है, तो जल्दी से बताना है। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ख, ऑक्सीजन और अपकरण दोनों होता है, ऑक्सीकरण और अपकरण दोनों होता है, यानी ऑक्सीजन का संयोग भी होता है, अपकरण का संयोग भी होता है, ठीक है, इसमें दोनों होता है रेडॉक्स अभिक्रिया में। जैसे में हो जाएगा जंग का लगना, ठीक है, इसी प्रकार से हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह कहता है जिस न्यूनतम ताप पर कोई पदार्थ जलना प्रारंभ करता है तो उसे कहते हैं, ठीक है, कोई एक मिनिमम पॉइंट, मिनिमम पॉइंट जिस पर क्या होता है, कोई ये हमारा वस्तु है वो जलता है मिनिमम पॉइंट पे, तो वो उसका क्या कहलाता है, तो बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, मैं बताना चाहता हूँ इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क, ज्वलन ताप। क्या कहते हैं उस न्यूनतम ताप को, ज्वलन ताप कहते हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर बारह की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह कहता है अभिक्रिया two K I plus C L two जब रिएक्शन करेगा तो two K C L plus I two से क्या पता चलता है, ठीक है, क्या पता चलता है इस रिएक्शन के द्वारा ऑप्शन के अनुसार, तो बताना है आपको, जल्दी से बताइए। तो इसका आंसर बताना चाहता हूँ, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ख, आई टू की तुलना में सी एल टू अधिक क्रियाशील है, ठीक है। क्या हुआ, ज़्यादा जो प्रतिस्थापन विधि यहाँ पे भी लग गया, ठीक है, आई जो है सी एल, सी एल ज़्यादा क्रियाशील है, इसीलिए आई को हटा करके वो खुद बैठ गया है। तो बारह का क्या हो जाएगा राइट आंसर ऑप्शन नंबर ख हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर तेरह कहता है द्रवित सोडियम क्लोराइड का वैद्युत अपघटन करने पर होता है, क्या होता है, इसमें ऑप्शन में से कौन सा राइट आंसर है। तो ऑप्शन नंबर एक कहता है सोडियम धातु एनोड पर मुक्त होती है। ऑप्शन नंबर ख कहता है सोडियम का ऑक्सीकरण होता है, सोडियम का ऑक्सीकरण होता है। ऑप्शन नंबर ग कहता है सोडियम क्लोराइड अपरिवर्तित रहते हैं, क्लोरीन गैस एनोड पर मुक्त होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्लोरीन गैस एनोड पर मुक्त होती है, और क्लोरीन गैस पर क्या होता है, नेगेटिव चार्ज होता है, यानी एनोड पर क्या हो जाएगा, नेगेटिव चार्ज हो जाएगा, और सोडियम हो जाएगा हमारा जो कैथोड पे हो जाएगा पॉजिटिव चार्ज होगा, ठीक है। वैद्युत अपघटन में हमेशा उल्टा होता है, नेगेटिव का पॉजिटिव और पॉजिटिव का नेगेटिव हो जाएगा।
तो तेरह का क्या हो जाएगा राइट आंसर? ऑप्शन नंबर घ हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर चौदह की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह कहता है खाना बनाने में प्रयुक्त द्रवीभूत पेट्रोलियम गैस प्रयुक्त होता है। देखिए आ गया क्वेश्चन, यानी एलपीजी में कौन सा गैस प्रयुक्त होता है आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ब्यूटेन। क्या होता है? ब्यूटेन होता है। तो इसका चौदह का राइट आंसर ऑप्शन नंबर ग हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह कहता है कली चूना और जल के बीच अभिक्रिया होने पर क्या होता है? कली चूना और जल के बीच अभिक्रिया होने पर क्या होता है? जल्दी से बताइए। तो कली चूना को जब हम जल में डालते हैं तो जल क्या होता है? खौलने लगता है। खौलने से क्या होता है? पर्याप्त ऊष्मा का उत्सर्जन होता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर क हो जाएगा। राइट आंसर क्या हो जाएगा? क हो जाएगा, पर्याप्त ऊष्मा का उत्सर्जन होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर सोलह की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह कहता है संतुलित रासायनिक समीकरण विज्ञान के किस सिद्धांत पर आधारित है? संतुलित रासायनिक समीकरण विज्ञान के किस सिद्धांत पर आधारित है? तो जल्दी से बताइए। ऑप्शन नंबर ए कहता है न्यूटन के गति नियम पर, ऑप्शन नंबर बी कहता है द्रव्यमान के अनस्वरता के सिद्धांत पर, ऑप्शन नंबर सी कहता है सक्रियण ऊर्जा के सिद्धांत पर, ऑप्शन नंबर घ कहता है वेग नियम के सिद्धांत पर। जल्दी से बताइए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ख। किसके सिद्धांत पर काम करता है? तो द्रव्यमान के अनस्वरता के सिद्धांत पर काम करता है, यानी द्रव्यमान को नष्ट नहीं किया जा सकता। चलिए क्वेश्चन नंबर सोलह सत्रह की ओर बढ़ते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर सत्रह आपके स्क्रीन पे कमेंट करिए जल्दी से आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर सत्रह को पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह कहता है जिस रासायनिक अभिक्रिया में प्रतिफल के साथ ऊष्मा का उत्सर्जन होता है उसे कहते हैं, यानी प्रतिफल भी मिलेगा और ऊष्मा भी मिलेगा, उसे कौन सी अभिक्रिया कहते हैं? जल्दी से बताइए। तो उसको कहते हैं ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। इसमें क्या होता है? प्रतिफल मिलेगा, उसके साथ ऊष्मा का उत्सर्जन होगा। तो राइट आंसर सत्रह का हो जाएगा क। चलिए क्वेश्चन नंबर अठारह की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह कहता है रासायनिक अब समीकरण के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? रासायनिक समीकरण के संबंध में कौन सा इसमें से जो सही है? तो चलिए इसका आंसर मैं बताना चाहता हूँ, इसका आंसर हो जाएगा, पढ़ते हैं पहले। तो ऑप्शन नंबर क कहता है यह अभिक्रिया के अभिकारकों के परमाणु एवं अणुओं की अपेक्षा संख्या की जानकारी देता है। ठीक है, इसमें संख्या की जानकारी देता है। जैसे मैं आपको अभिक्रिया में रहेगा सी एल टू, तो यहाँ पे क्या हुआ, संख्या दिया, यानी कि ये राइट है। चलिए क्वेश्चन नंबर अब ऑप्शन नंबर ग की ओर ख पढ़ते हैं। यह गैसीय अभिकारकों और प्रतिफलों के अपेक्षा आयतन की जानकारी देता है। जैसे मान लेते हैं कोई रिएक्शन है हमारा के सी एल, ठीक है, प्लस टू सी एल, तो यहाँ पे जो प्रतिफल, इधर तो प्रतिफल हो जाएगा, यहाँ पे जो हमारा हुआ ये क्या था, आयतन की जानकारी देता है, यानी आयतन की जानकारी देता है। और ऑप्शन नंबर ग कहता है यह अभिकारकों और प्रतिफलों के द्रव्यमान का अनुपात भी बताता है। ठीक है, ये भी राइट आंसर है, द्रव्यमान का अनुपात बताता है। और ऑप्शन नंबर घ कहता है यह अभिकारक की वेग की जानकारी देता है। कभी भी किसी भी रिएक्शन में उसकी वेग की जानकारी नहीं दिया जाता, यानी चाल, एक तरह से चाल को कह सकते हैं, उसको नहीं जानकारी दिया जाता, यानी अठारह का क्या हो जाएगा राइट आंसर, ऑप्शन नंबर घ हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस कहता है बैलेडियम क्लोराइड के विलयन जब सल्फ्यूरिक अम्ल के अम्ल से अभिक्रिया कराई जाती है तब उस अभिक्रिया को कहते हैं, कौन सी अभिक्रिया कहते हैं? जब सो बेरियम क्लोराइड को सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ, यानी बेरियम क्लोराइड को यानी बी सी एल टू को, B E C L two को जब सल्फ्यूरिक अम्ल से H two S O four four के साथ अभिक्रिया कराते हैं तो कौन सा रिएक्शन होता है, ठीक है, यही बताना है। तो जल्दी से बताइए, कमेंट करिए। तो इसका राइट आंसर मैं बताना चाहता हूँ, इसका राइट आंसर हो जाएगा अवक्षेपण। कौन सा अभिक्रिया हो जाएगा? अवक्षेपण हो जाएगा अभिक्रिया। तो उन्नीस का क्या जाएगा राइट आंसर? ऑप्शन नंबर ग हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर बीस की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर बीस का था अभिक्रिया four N S three plus five O two reaction करके फोर एन ओ यानी कार्बन, कार, सॉरी कार्बन कर रहा हूँ, नाइट्रोजन ऑक्साइड, नाइट्रो ऑक्साइड और क्या बनाया, जल बनाया। तो निम्नलिखित में से कौन सी अभिक्रिया का उदाहरण है, बताना है, कौन से अभिक्रिया का उदाहरण है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उदासीनीकरण। क्या हो गया? न्यूट्रल हो गया। देखिए यहाँ पे न्यूट्रल हो गया ना, जो जो अपना क्या करता है न्यूट्रल होने का कोशिश करता है, तो क्या हो जाएगा, कौन सी अभिक्रिया हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ग न्यूट्रल। चलिए क्वेश्चन नंबर इक्कीस की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर इक्कीस कहता है निम्नलिखित में से कौन सा ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। तो ऊष्माक्षेपी यानी ऊष्मा का उत्पादन, उत्सर्जन होना, कौन सा अभिक्रिया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अम्ल को जल में द्वारा तनु करना। जब अम्ल को जल में डालते हैं तो क्या होता है, ऊष्मा का उत्पादन होता है, ठीक है। आप रिएक्शन करके भी जान सकते हैं। एच टू ओ प्लस अम्ल में कोई, कोई भी अम्ल ले लीजिए, उसके साथ रिएक्शन करिएगा तो ऊष्मा उत्पन्न होगा, ठीक है। तो इक्कीस का क्या हो जाएगा राइट आंसर, ऑप्शन नंबर ग हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर बाईस की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर बाईस कहता है, क्वेश्चन नंबर बाईस कहता है किसी ताज़ा तेल को बहुत दिनों तक सुरक्षित रखने के लिए निम्नलिखित में से किस गैस का प्रयोग करते हैं। ताज़ा तेल को सुरक्षित रखने के लिए कौन सा गैस का प्रयोग करते हैं, बताना है, जल्दी से बताइए। क्वेश्चन नंबर बाईस का आंसर क्या होगा? तो क्वेश्चन नंबर बाईस का आंसर हो जाएगा नाइट्रोजन। क्या हो जाएगा? नाइट्रोजन। नाइट्रोजन के द्वारा हम ताज़ा तेल को अच्छे से रख सकते हैं, बहुत दिनों के बाद भी सुरक्षित रहेगा। यानी बाईस का क्या हो जाएगा राइट आंसर, ऑप्शन नंबर ख हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर तेईस की ओर बढ़ते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर तेईस का था अभिक्रिया C A S O four, C A, C A O H two O जब रिएक्शन करेगा तो C A O H two plus ऊष्मा के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही हो जाएगा, जल्दी से बताइए। तो चलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा वैद्युत अपघटन और ऊष्माक्षेपी। देखिए ऊष्मा निकल रहा है यानी ऊष्माक्षेपी तो होगा ही। अब क्या हो रहा है देखिए इसमें, अब क्या हो रहा है, अब वैद्युत अपघटन हो रहा है। देखिए यहाँ पे ओ OH है, यहाँ पे माइनस ओ एच हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा चार्ज का यानी ऑप्शन आ गया, तो क्या हो जाएगा वैद्युत अपघटन हो जाएगा। यानी तेईस का क्या हो जाएगा राइट आंसर ऑप्शन नंबर ग हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर चौबीस को बढ़ते। क्वेश्चन नंबर चौबीस का था एक हल्के रंग, एक हल्के हरे रंग के रवादार पदार्थ को गर्म करके, गर्म करने पर दम घुटने वाली गैस निकलती है और भूरे रंग का पदार्थ, भूरे रंग का ठोस पदार्थ अवशेष के रूप में प्राप्त होता है। निम्नलिखित में से किस प्रकार की अभिक्रिया होगी? ठीक है, क्या करते हैं किसी पदार्थ को हम लोग क्या करते हैं गर्म करते हैं, तो गर्म करने पर क्या होता है एक गैस निकलता है, और उसके बाद एक क्या प्राप्त होता है, हमें ठोस प्रकार का पदार्थ प्राप्त होता है। तो उस किस अभिक्रिया में ये सभी रिएक्शन होंगे, तो बताना है, जल्दी से बताइए। तो ये मैं आंसर बताना चाहता हूँ, इसका राइट आंसर हो जाएगा अपघटन। अपघटन में ये सभी अभिक्रियाएं होंगी, यानी 24 का क्या हो जाएगा राइट आंसर ऑप्शन नंबर घ हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 25 और इस वीडियो का लास्ट है, इसके बाद हमारा क्लास समाप्त हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 25 कहता है सिल्वर नाइट्रेट के विलयन में तांबे के एक तार लटकाने पर तांबे की तार पर चमकीले सिल्वर की परत बैठ जाती है। ठीक है, क्या होता है, नाइट्रेट के विलयन में तांबे के तार को लटकाते हैं, जब नाइट्रेट के विलयन में तांबा का तार को डालते हैं तो उसके ऊपर एक परत जम जाती है, चमकीला परत जम जाती है, जिसको हम लोग सिल्वर की परत कहते हैं, वो बैठ जाती है। इस अभिक्रिया से हमें क्या पता चलता है, बताना है आपको, जल्दी से कमेंट करिए। तो इसका मैं आंसर बताना चाहता हूँ, इसका आंसर हो जाएगा तांबा सिल्वर से अधिक क्रियाशील है। क्या हो जाएगा, तांबा जो है वो सिल्वर से अधिक क्रियाशील है, इसीलिए क्या होता है तांबे पर वो बैठ जाता है। 25 का क्या हो जाएगा राइट आंसर ऑप्शन नंबर ग। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को ऑन कर दीजिए, ताकि मैं जब भी लाइव आकर के क्लास स्टार्ट करूँ तो आपको नोटिफिकेशन आ जाए। तो आज के वीडियो में बस इतना।